Hello everyone, आज इस वीडियो लेक्चर में हम 10 स्टांडर में आपको do as directed जो पूछा जाता है, उसमें से एक चीज सिखेगे, तो बहुत ही मज़ेदार हैं, और उसे हमने एकदम सिंपल तरीके से सिखाने की कोशिस की हैं, तो तहां से दिखते हैं चलो क्या हैं? रिराइटिंग यूजिंग अनलेज, इन प्लेज ओफ इप, या तो आपको पूछ सकते हैं, यूज अनलेज, मतलब अनलेज का यूज करो, या तो सेंटेंस दिया हैं और पुछे ये, कि इसके अंदर इप के बढ़ले आपको अनलेज यूज करना है, जिदर इप है, उदर अ रखना है, कि अनलेज, अनलेज जो वर्ड है, वो खुद एक नेगेटिव वर्ड है, जब उसका ट्रांसलेशन करें के ना, तो उसका मतलब नेगेटिव होता है, तो दिखते हैं, चलो एक लिखाए, अनलेज यूज यूज प्रेक्टिस, यूज नोट लर्न मैट्स, तो य गणित नहीं सिक पाओ के, ठीके, तो यह नहीं जो है, वो अनलेज का ही ट्रांसलेशन में आएगा, तो इसलिए वो अल्रेडि नेगेटिव है, तो उसके पीछे दुसरी बार नेगेटिव नहीं आना चाहिए, इट मेंस, डॉन्ट यूज नोट, अप्टर अनलेज, अनले दिया है, unless he does not speak, देखो, unless के पीछे does not negative है, तो यह sentence incorrect है, unless के पीछे negative आना चाहिए, नहीं, ओके स्टुडेंस, अभी इस topic को आसान बनाने के लिए हमने खाली दो ही point लिखे है, लेकिन आप समझ जाओगे, एक trick है, याद करने की, watch if close, मतलब आपको जो sentence दिया है, उसमें सबसे पहले आपकी नजर if वाले close के उपर पढ़नी चाहिए, फिर उसको read करो, अगर वो negative है, तो उसमें से negative निकालना है, remove negative, बस, that's it, उसके बाद कुछ भी change करना नहीं, I repeat, watch if close, if close को ध्यान से देखो, अगर वो negative है, तो remove negative, उसको negative निकाल दो, बस, और कोई change करना नहीं हो गया, second tip, watch if close, if close को ध्यान से देखो, अगर वो positive है, मतलब negative नहीं है, अगर वो positive है, उसके बीचे not लगा हुआ है, if close में, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपको unless use करने जा रहा है, तो आपको क्या है, make other sentence negative, दूसरे sentence को negative बनाना है, सिंपल चीज, अगर if close आपको positive है, तो आपको दूसरे sentence को negative बनाना है, अगर if close negative है, तो खाली negative निकाल देना है, बस तेर सिट, चलो दित्ते हैं इप विराट डास नॉट प्ले नाउ इप लूज एवरीथिंग देखो विराट कोहली के बारे में इप विराट डास नॉट प्ले नाउ इप लूज एवरीथिंग चलो सबसे पहले हमारी नाजर जायेगी इप क्लोस भी गई चलो, if close क्या है negative, if virat does not, आगा है negative, तो यह पहली वाली tip हो गई, कि if वाला close negative ही, तो उसका negative निकाल दो, बस, that's it, और कोई change नहीं करना है, तो if के जगा unless लिखना है, तो starting में आएगा तो you capital, बीच में आएगा तो you small, unless virat place, देखो does not आप निकाल होगी, यह खाली not नहीं नि do not, a does not, तो उसको साथ में निकलना है, वो grammar के इसाब से, तो unless virat place, अगर does not जाएगा तो वर्ब के पीचे yes या तो yes लगेगा, did not निकलेगा तो ed लगेगा, तो यह सब rules आपको पता है already, तो unless virat place, देखो yes लग गया, now, he will lose everything, इस unless के अंदर कुछ भी नहीं करना है, इसमें if they do not complete homework, they will be punished, चलो if close में हमारी नजर जाएगी, if they do not complete homework, do not negative आगया, चलो, negative आगया, if वाला close negative, तो उसका negative निकलना है, बस, तो if they, अगर do not निकल जाता है, तो वर्ब के उपर कोई impact होता नहीं है, yes, yes कुछ लगता नहीं है, तो unless they complete homework, they will be punished, बहुत असान है न, इस दो tips देखने के बाद, चलो अब तीसरा देखो, if you play smart, अभी देखो यह second वाला आगया, if close के हमारी देखते है, चलो, if you play smart, मतलब इसमें तो negative नहीं है, मतलब यह positive sentence है, तो उसमें क्या करना है, दुसरे वाले sentence को negative बनाना है, तो if के बाद, unless रख देते हैं, unless you play smart, you will not win, देखो, हो गया, you will not win, ओके, चलो, he was furious, if anyone entered his room, फिर से sentence देखते हैं, देखो, if वाला close इसमें बीच में है, he was furious, if close इधर से start होता है, if anyone entered his room, तो हमारा ध्यान इसके उपर ही जाना चाहिए, if close, if anyone entered his room, यह तो positive है, यह तो positive है, तो दुसरे वाले sentence को negative बना दो, तो he was not furious, unless, if के बड़ले, unless anyone entered his room, पता चला, students, अगर इसमें, entered के बड़ले, did not, नहीजा कुछ लगा दिया, तो पूरा wrong हो जाएगा, तो ध्यान से, हमारा, if anyone entered, इप वाला close positive ही, तो कोई बात नहीं, दुसरे को negative, he was not furious, unless, बाकी as it is, ओके, for number, यह सभी standard, standard 10 के sentence है, he was furious वाला 10 standard की book से ही लिया है, मैंने, तो यह वाला भी उसमें से ही लिया है, तो आपको exam में भी काम आ सकते ही, चलो, if I took the money, देखो starting में है, if वाला close, देखते है, if I took the money, इसमें तो मुझे negative नहीं दिख रहा है, मतलब positive है, तो second number की tips, तो पीछे वाले को negative बना देखे, unless I took the money, I could not get the train to लखना, तो could कोई negative बना नहीं, तो simply could not हो जाएगा, इलास्ट वाला, इसमें देखो थोड़ा grammar में negative कैसे बनाते है, वो ध्यान दखना है, ठीके, चलो, she was sure, he would die, तो देखो, यह if close जिसमें आगे नहीं है, तो चलो, हमको कोई मतलब नहीं है, हम आगे बढ़ जाते, हमारा नजर तो if close पे जाना चाहिए, if we did not see, आ गया नेगेटिव, क्या आ गया नेगेटिव, मतलब if close नेगेटिव है, तो नेगेटिव उसका निकालना पड़ेगा, उसका नेगेटिव निकालना पड़ेगा, उसका नेगेटिव निकाल दो, that's it, और कोई changes नहीं, दुसरे वाले को positive मत बना देना, हम, चलो, तो she was sure he would die, इधर दक first close था, she was sure he would die, unless, अभी देखो, did not निकल रहा है, तो वर्प का we too, past form हो जाएगा, तो did not निकल रहा है, तो see का क्या हो जाएगा, so, अगर did not go लिखा है, did not निकल रहा है, तो go का हो जाएगा, went, तो यह चीज आपको याद रखना है, unless he saw her every day, यह 10 standard के 3 के 3 sentence थे, दिखने में tough लगता है, लेकिन यह 2 trick से 100% work करेगा, फिर से देखते हैं, she was sure, वो मत देखो, हमां तो if close देखना है, हाँ, देखा चलो, if he did not, हो गया first tip, यह तो negative है, इसका negative निकल दो, आटोमेटिक हो जाएगा, दुसरे को touch मत करो, she was sure he would die, unless he saw her every day, okay students, तो फिर से मैं repeat करवा देता हूँ, कैसे याद रखना है, हमारे सबसे पहले हमारे नजर, if वाले close पे होनी चाहिए, अगर वो negative है, मतलब does not, do not, did not, ऐसा कुछ है, उसके साथ, is not, m not, r not, तो उसका negative-ness निकाल दो, बस, that's it, दुसरे वाले sentence को touch मत करो, touch मत करो, और दुसरा देखो, दुसरा टिक, तो watch if close, अगर वो positive है, if वाले close positive है, तो आपको दुसरे sentence को negative बनाना पड़ेगा, दुसरे sentence को negative बनाना पड़ेगा, लेकिन खाले दुसरे sentence को, वो sentence में कुछ भी touch मत करना, ठीके, चलो इसमें देखते, if I took the money है, तो positive है, तो बस unless, लगा दो, और touch मत करना, हमारा काम क्या है, अगर positive है, if close, तो दुसरे में negative करना है, इसमें नहीं, तो if के वाले, unless, as it is, unless I took the money, I could not, हो गया negative, okay, तो बहुत simple topic था, आपको, I hope, मजा आया होगा, okay, so keep watching, keep learning, bye bye, have a nice day, and don't forget to subscribe the channel,